नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग कंपैरिजन करेंगे दो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन मेडिसिन के ऊपर, और ये है r41 और damiaplant, जो कि सेक्सुअल वीकनेस मेल हो या फीमेल हो, नर्वस वीकनेस, नसों की कमजोरी और old age complaints के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट दवाइयाँ हैं। और ये जब भी कोई इंटेलिजेंट डॉक्टर अपने पेशेंट को देना चाहता है मेन मेडिसिन के संग में, तो किस सोच के संग में देगा, कौन सी मेडिसिन किस एज में और कौन सी कंप्लेंट में ज़्यादा बेहतर है, इसके ऊपर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी सी है कि प्लीज़ वीडियो को आगे स्किप मत करिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, बात समझ में आए तो थम्स अप दीजिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि जब आप और हम जुड़ेंगे तो हम लोग कुछ इंटेलिजेंट बातें करेंगे और होम्योपैथी की पब्लिक इमेज इसी तरह से इम्प्रूव करेंगे। तो चलिए इस वीडियो में शुरू करते हैं बात करना दो मेन दवाइयों के बारे में जिनके ऊपर हमें कंपैरिजन करना है। पहली हो गई r41, इसके ऊपर ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो है, आई बटन में लिंक है, आप चाहें तो देख सकते हैं। दूसरी दवा है damiaplant. अब देखिए जो r41 है ये डॉक्टर Reckeweg का कॉम्बिनेशन है और जो damiaplant है ये शॉबे का कॉम्बिनेशन है, यानी डब्ल्यू एस आई का कॉम्बिनेशन है। अब फ़र्क ज़्यादा नहीं है, जो हमारी damiaplant है ये लगभग साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास की एक दवा है और जो हमारी r41 है ये लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास की एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। तो कॉस्ट में सौ रुपये का अंतर है। तो आप भी सोचेंगे कि भैया ये ऐसा क्या है कि जब दो दवाइयाँ एक जैसी हैं तो दोनों में पैसे में इतना अंतर क्यों है, ऐसा कुछ ना कुछ तो इफेक्ट होगा। और दूसरा पब्लिक ये सोचती है कि भाई वो damiaplant साढ़े तीन सौ वाली थोड़ी महंगी दवा है, हो सकता है ज़्यादा बेटर हो। कुछ पब्लिक ये भी सोचती है कि भाई ये नहीं, ये तो जर्मन दवा है, r41 ही ज़्यादा बेटर दवा है हमारे लिए। पर हमें ये नहीं पता कि हमारे लिए कौन सी बेटर है। हमें सिर्फ ये दिखता है या तो पैसा दिखता है या हमें ब्रांड दिखता है। अब जो लोग ब्रांड प्रेफर करते हैं वो सोचते हैं r41 ले लो, जो पैसा प्रेफर करते हैं वो सोचते हैं damiaplant ले लो। पर ऐसा नहीं है। damiaplant का जो एक कॉम्बिनेशन है इसके अंदर वो दवाइयाँ मौजूद हैं जो कि बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स करने वाले पेशेंट को फ़ायदा करेंगी। कौन कौन सी कंप्लेंट्स? अब देखिए, अगर आपको सेक्सुअल वीकनेस बहुत ज़्यादा है, कमज़ोरी बहुत ज़्यादा है, इरेक्शन नहीं हो रहा है प्रॉपरली, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन हो रहा है, आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम है, और दूसरी बात, जो आपके अंदर सेक्सुअल ड्राइव है या सेक्सुअल वीकनेस, जो आपकी सेक्सुअल डिज़ायर है वो कम हो चुकी है। संग में एक्सेसिव मास्टरबेशन अगर आप करते थे तो उसकी वजह से भी आपको कमज़ोरी आ रही है। अब जो है आपकी बॉडी के अंदर जो सीमन सेमिनल डिस्चार्जेस है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं या फिर उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है। इसी तरह फीमेल्स के अंदर क्या हो रहा है कि जो हमारी फीमेल्स हैं उनके अंदर वजाइनल डिस्चार्जेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, उनकी सेक्सुअल ड्राइव कम हो गई है, उनका जो वो, वो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं है कि उनका हस्बैंड उन्हें हाथ भी लगाए, टच भी करे, मतलब इतना ज़्यादा इंडिफरेंस उनके अंदर आता जा रहा है। साथ में शरीर में हर समय वीकनेस रहती है, पड़े रहने का मन करता है, नसों में कमज़ोरी रहती है, ऐसा लगता है जैसे पूरे शरीर के अंदर जान ही नहीं है, उठने का मन नहीं करता है। इस तरह की कुछ नसों की कंप्लेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा कौन कौन सी नर्वस कंप्लेंट्स, देखिए नर्वस कंप्लेंट का मतलब ये नहीं होता कि मेंटल नर्वसनेस, बल्कि ये होता है कि हमारी नसों के अंदर, अब नसों के अंदर क्या कमजोरी है, सपोज आपको ट्रेम्बलिंग हो रही है, हाथ पैर आपके कपकपा रहे हैं, कुछ उठा नहीं पा रहे हैं, आपको मन कर रहा है पड़े रहें, मेरे शरीर में जान ही नहीं है, मेरे को काम करने की इच्छा नहीं कर रही, हर समय पड़े रहने का मन कर रहा है, लेटे रहने दो मेरे को, मेरे को ये मत करो, मेरे को वो मत करो। जब हम ऑफिस जा रहे हैं तो हमें ऐसा महसूस हो रहा है हम ऑफिस क्यों जा रहे हैं, मन नहीं कर रहा बिल्कुल, आंखों के नीचे हल्का हमें काले गड्ढे से महसूस हो रहे हैं, मतलब माल न्यूट्रिशन भी हो रहा है और साथ में हमारे नसों में कमजोरी है। पैर कह रहे हैं कि भाई हमारा वजन नहीं उठा सकते, हाथ कह रहे हैं हम कोई सामान नहीं उठा सकते, जो हमारी बॉडी है उसमें चक्कर बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, कभी कभी ऐसा महसूस होता है जैसे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस जैसे सिम्टम्स आ रहे हों। तो ये वाली नर्वस कंप्लेंट्स की बहुत अच्छी मेडिसिन है damiaplant. इसके अलावा जो हमारे ओल्ड एज पेशेंट्स, अब ओल्ड एज पेशेंट्स में प्रॉब्लम क्या होती है, वही जो मैंने अभी बताई, एक तो भूख कम लगेगी, खाना खाने की इच्छा कम करेगी, हर समय कमज़ोरी महसूस होगी, नसों के अंदर तर्राहट महसूस होगी, हाथ पैरों में कपकपाहट बहुत ज़्यादा होगी। जो उनका वाइटैलिटी था, जितनी पावर से वो पहले काम कर पाते थे, जितनी ज़्यादा एनर्जी के संग में काम कर पाते थे, अब वो एनर्जी हमारी बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो चुकी है, उसे हम बेहतर करना चाहते हैं। दूसरी बात, हमारे अंदर कुछ हल्की सी एज पर द एज हल्की सी जो हमारी सेक्सुअल डिज़ायर है वो है, लेकिन हम उसके संग में कुछ भी नहीं कर पा रहे, तो कहीं ना कहीं हमें वो भी एक गिल्ट हल्का सा महसूस होने लग जाता है कि अब उम्र हो गई, अब नहीं कर पा रहा, ये नहीं हो पा रहा। तो जब ये सब चीज़ें चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो उन्हें परेशान करती हैं तो damiaplant एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन साबित होती है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है इसका कॉन्स्टिट्यूशन, यानी इसका कॉम्पोजिशन। क्या क्या दवाइयाँ हैं इसके अंदर? जिनसेंग और एग्नस कैस्टस, ये दो दवाइयाँ ऐसी हैं जो r41 के अंदर भी है और damiaplant के अंदर भी है। लेकिन इसके अलावा damiaplant में तीन दवाइयाँ और भी हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली हो गई हमारी न्यूफार लूटिया। अब आपको पता है न्यूफार लूटिया जो मेल सेक्सुअल कंप्लेंट्स हैं, खासकर जब आपके अंदर प्राइमरी इनफर्टिलिटी बहुत ज़्यादा आ रही हो, आपको स्पर्मेटिक डिस्चार्जेस बहुत ज़्यादा हो रहे हो, या क्वालिटी उसकी अच्छी ना हो, टेस्टोस्टेरोन फॉल कर रहा हो, इम्पोटेंसी जैसे सिम्टम्स हो, तो न्यूफार लूटिया एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इसके अलावा एक और जो अच्छी दवा है यहाँ पर, दैट इज़ जिनसेंग. जिनसेंग के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो है, आपने देखा है। जिनसेंग, खासकर इंडियन जिनसेंग जो है वो नर्वस वीकनेस, बॉडी की weakness, muscular weakness, old age complaints और इसके साथ में ना जाने कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हमारी मेल सेक्सुअल कंप्लेंट्स हैं, इन And in fact female sexual complaints की भी जिनसेंग एक बहुत ही अच्छी दवा है। तीसरी दवा जो यहाँ पर है that is म्यूरा प्यूरा। अब ये जो म्यूरा प्यूरा है बेसिकली अफ्रीकन मेडिसिन है, ये भी एक एफ्रोडीजियाक है, यानी सेक्सुअल कंप्लेंट्स की बहुत अच्छी दवा है। तो अब ये जो कॉम्बिनेशन है ना, इसके अंदर जितनी दवाइयाँ हैं, पहली हो गई damiana, agnus castus, gelsemium, myrrha pura और साथ में हमारी हो गई न्यूफालूटिया। अब देखिए पांच दवाइयाँ, पांचों एफ्रोडीजियाक हैं, बहुत ही स्ट्रॉन्ग एफ्रोडीजियाक्स हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट शो करते हैं इन सब कंप्लेंट्स के लिए। अब आप कंपेयर करेंगे जब r41 को damiaplant के संग में, तो पहले हम कंपैरिजन करेंगे कॉम्पोजिशन का। अब कॉम्पोजिशन क्या थी damiaplant में, मैं कॉम्पोजिशन बता चुका भाई, जिनसेंग हो गई, डेमियाना हो गई, एग्नस कास्टस हो गई, न्यूफा लूटिया हो गई, म्यूरा प्यूरा हो गई, पांच दवाई। अब अगर आप r41 की बात करेंगे तो r41 में जो कुछ दवाइयां हैं अलग अलग कैटेगरीज की दवाएं, कुछ हैं पॉलीक्रेस्ट, जैसे phosphorus is a polychrest, Sepia is a polychrest, acid phos is a polychrest. इसके अलावा कॉमन मेडिसिन जो damiaplant, डेमियाना, damiaplant के अंदर भी है, कौन कौन सी, डेमियाना हो गई और एग्नस कास्टस हो गई। इसके अलावा कुछ स्पेशलाइज्ड मेडिसिन जो कि हार्मोन्स के ऊपर काम करती हैं, स्पेशली जो यंग पेशेंट्स हैं उनके ऊपर बेहतर रिजल्ट दिखाएंगी, उनमें से एक हो गई हमारी टेस्टिस जो कि हमारे हार्मोन्स की बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा कोनियम हो गई, चाइना हो गई जो कि हमारे नर्वस कंप्लेंट्स, नसों की वीकनेस और साथ में हमारी जो बॉडी की वीकनेस है इवन आफ्टर किसी बीमारी के बाद हो गई हो या किसी और कंप्लेंट्स की वजह से हो गई हो या शरीर में माल न्यूट्रिशन की वजह से कम आ गई हो या फीवर के बाद आ गई हो। अब जो मैं कंपैरिजन करूंगा इस वीडियो के अंदर वो करूंगा एज ग्रुप के हिसाब से और कंप्लेंट के हिसाब से। तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे सेक्सुअल वीकनेस की। अब देखिए सेक्सुअल वीकनेस में क्या है, अगर आप एक यंग पेशेंट हैं तो हम पहले यंग पेशेंट के बारे में बात करेंगे। सेक्सुअल वीकनेस में अगर आप एक यंग पेशेंट हैं, आपको प्री मैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम है तो r41 आपके लिए बेहतर मेडिसिन है। लेकिन अगर आप एक मिडिल एज पर्सन हैं या एजेड पर्सन है, प्री मैच्योर इजैकुलेशन आपको तब भी हो रहा है, Damiaplant is a far better medicine for you. ठीक, दूसरी यहाँ पे आ गई loss of libido. Loss of libido का मतलब क्या होता है कि ना तो हमारे अंदर इच्छा आ रही है बहुत ज़्यादा, और अगर इच्छा आ भी जा रही है तो हमारा डिस्चार्ज जो है वो जल्दी हो जा रहा है, that is called as loss of libido. अब ये जो लॉस ऑफ लिबिडो है अगर यंग पेशेंट के अंदर हो रहा है r41 is better, लेकिन अगर मिडिल एज या एजेड पेशेंट्स के अंदर हो रहा है तो बेटर है कि पहले आप कुछ दिन r41 खाएं और जब आपको लगे r41 से अब मुझे उतने रिजल्ट्स नहीं आ रहे हैं तो आप damiaplant शुरू कर सकते हैं, फ़ौरन damiaplant के ऊपर ना आए। तो जब आप इरेक्शन के बारे में बात करेंगे तो सबसे बड़ी कंप्लेंट क्या है, लॉस ऑफ इरेक्शन। कैसा कैसा लॉस ऑफ इरेक्शन भाई, मेल्स के भाई यंग एज के अंदर भी हो सकता है और मिडिल एज और हमारे एजेड पेशेंट्स में भी हो सकता है। पर अगर हमारे यंग पेशेंट्स के अंदर लॉस ऑफ इरेक्शन हो रहा है या इरेक्शन की वजह की जैसी वीकनेस हो रही है तो पहले आपको r41 try करनी चाहिए और उसके बाद डॉक्टर से सलाह लेकर प्रॉपर Homeopathic medicine अपने सिम्टम्स के हिसाब से लेनी चाहिए। उसके अलावा दवा ज़्यादा स्विच करने की ज़रूरत आपको नहीं है। लेकिन अगर ओल्ड एज पेशेंट्स हैं या मिडिल एज पेशेंट्स हैं तो आप damiaplant प्रेफर करिए रेदर देन r41।
और संग में प्रॉपर homeopathic medicine लीजिए, तभी आपको रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे। अब सवाल उठता है यहाँ पर हमारे प्राइमरी इनफर्टिलिटी के केसेस के लिए। प्राइमरी इनफर्टिलिटी क्या होती है भाई? जब हम ट्राई कर रहे हैं, हमारा जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो हमारा वीक हो चुका है, डिस्चार्जेस प्रॉपरली नहीं हो रहे हैं, जो हमारे सीमन है वहाँ पर जो हमारा सीमन काउंट है, स्पर्म काउंट है, स्पर्म काउंट हमारा थोड़ा सा पुअर है या स्पर्म क्वालिटी हमारी पुअर है। प्रायोरिटी में समझिए, चाहे आप मिडिल एज पेशेंट हो चाहे आप यंग एज पेशेंट हो, पहले डॉक्टर से बात करिए, प्रॉपर केस टेकिंग कराइए, प्रॉपर डिटेल्स दीजिए, जो दिक्कत है उसके हिसाब से प्रॉपर दवा सेलेक्ट करिए। उसके बाद यंग पेशेंट हैं तो पहले r41 प्रेफर कर सकते हैं अगर रिजल्ट्स बेहतर महसूस नहीं होते हैं या प्रॉपर रिजल्ट्स जितने आने चाहिए उतने नहीं आते हैं तो आप damiaplant प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन अगर मिडिल एज पेशेंट हैं तो r41 ना ट्राई करके आप damiaplant प्रेफर करिए। ये हो गई बात हमारे मेल कंप्लेंट्स के बारे में। अब अगला सवाल उठता है यहाँ पर हमारे नर्वस वीकनेस। देखिए वीकनेस अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, तो वीकनेस पे बात कर लेते हैं। वीकनेस कौन सी? अगर ओवरऑल वीकनेस है, चाहे मेल है चाहे फीमेल है, यंग पेशेंट्स है, वीकनेस हो रही है, आप r41 ट्राई करिए, ज़्यादा बेटर रिजल्ट शो करेगी और damiaplant मत लीजिए। लेकिन अगर हमारे मिडिल एज या ओल्ड एज के पेशेंट्स हैं, उनसे रिक्वेस्ट है केवल ओवरऑल बॉडी वीकनेस अगर आपको हो रही है, आप damiaplant प्रेफर करिए, केवल 5 बूंद सुबह शाम के हिसाब से सफिशिएंट है। अब हम बात करेंगे नसों की वीकनेस के बारे में। तो नसों की वीकनेस हो रही है, यंग पेशेंट्स में हो रही है, हो सकता है एंग्जाइटी की वजह से हो, हो सकता है पैनिक डिसऑर्डर की वजह से हो, डॉक्टर से बात करिए, ज़बरदस्ती दोनों में से कोई भी दवा मत लीजिए। पर अगर मिडिल एज पेशेंट है, ओल्ड एज पेशेंट है, आप लोग damiaplant ट्राई करिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। और जो सेक्सुअल वीकनेस थी उसके ऊपर मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूं। अब अगर पोस्ट फेब्राइल यानी फीवर के बाद की वीकनेस हो रही है या किसी डिजीज़ के बाद की वीकनेस हो रही है, तो चाहे मिडिल एज पेशेंट हो चाहे यंग एज पेशेंट हो, r41 ही आपके लिए बेहतर दवा है, damiaplant की आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अब हम बात करेंगे हमारे ओल्ड एज पेशेंट्स के लिए। देखिए जो हमारे ओल्ड एज पेशेंट्स हैं उनको भी समझना पड़ेगा कि भाई कौन कौन सी कमजोरियां होती हैं। नसों की कमजोरी हो रही है, नसों की कमजोरी के लिए ओल्ड एज पेशेंट्स की सबसे बेहतर दवा है damiaplant. अब नसों की कमजोरी, चाहे ओवरऑल नसों की कमजोरी हो रही हो, हाथ में कपकपाहट हो रही हो, भूख नहीं लग रही हो, कमजोरी रह रही हो, चक्कर से आ रहे हो, लेटे रहने का मन कर रहा हो, damiaplant हमेशा ओल्ड एज या मिडिल एज पेशेंट्स के लिए बेहतर मेडिसिन है। ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, सुबह शाम के हिसाब से लें, बहुत है आपके लिए। इसके अलावा अगर आपको सपोज सेक्सुअल कंप्लेंट्स हो रही हैं किसी भी तरह की, तो भी आपके लिए damiaplant एक ज़्यादा बेटर मेडिसिन है, क्योंकि अब क्या है, इस एज ग्रुप में आके ये सब परेशानियां होनी है, एज रिलेटेड डिजनरेशन होता ही है, तो उसमें एफ्रोडीजियाक्स जो हैं, प्रॉपर एफ्रोडीजियाक्स, वही आपके लिए ज़्यादा बेटर है। मिडिल एज पेशेंट्स की बात करें, भाई जो हमारे पेरेंट्स हैं या आप मान के चलिए थर्टी फाइव प्लस से लेके फिफ्टी फाइव प्लस के जो हमारे पेशेंट्स हैं उनको ये वाली कंप्लेंट्स बहुत ज़्यादा होती हैं। ऑफिस गोइंग लोग हैं, परेशान रहते हैं। मेल्स को अगर इन तरह की कंप्लेंट्स होती है, ओवरऑल कंप्लेंट्स हो रही है, किसी भी तरह की वीकनेस हो रही है और सेक्सुअल वीकनेस साथ में है, आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कौन सी दवा किसके लिए लेनी है। फिर भी मिडिल एज पेशेंट्स के लिए damiaplant थोड़ा सा बेटर कॉम्बिनेशन है क्योंकि ओवरऑल वीकनेस भी ये कवर करता है। और हमारे जो मिडिल एज फीमेल्स हैं अगर वो भी लेना चाहती हैं तो वो भी damiaplant ले सकती हैं, वो भी आपको इन कंप्लेंट्स में भी आराम मिलेगा। तो देखिए इस वीडियो में ना जितनी डिटेल में और प्रॉपर तरह से मैंने आपको चीज़ें बताने की कोशिश करी हैं, अगर आप मेरी बातों को फॉलो कर रहे होंगे तो आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अब देखिए कॉशन वाली बात समझिए, कॉशन बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी दवा के संग में। तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि आपको किस किस चीज़ों में कौन कौन सी दवा ज़्यादा बेटर सूटेड रहेगी, आप उसे ले सकते हैं। ओवर मेडिकेशन मत लीजिए, सेल्फ मेडिकेशन बहुत ज़्यादा मत लीजिए। इन सब कंप्लेंट्स के लिए प्रॉपर सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लेना ज़्यादा बेटर है। फिर ये कॉम्बिनेशन मेडिसिन संग में एड ऑन कर लीजिए, जल्दी इंप्रूवमेंट आ जाएगा। ठीक, तो I hope कि इस वीडियो में मैंने आपको बहुत तसल्ली से बहुत सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करते हुए कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताई हैं। अगर आप इन बातों को फॉलो करेंगे तो आप भी इन दोनों कॉम्बिनेशन मेडिसिन के संग में ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स पा सकते हैं और जल्दी अपनी कंप्लेंट्स को और भी बेटर कर सकते हैं। अगर आपको मेरी बात इसी तरह समझ में आई हो तो प्लीज़ थम्स अप देना बिल्कुल मत भूलिएगा। कोई सवाल छूट गया हो, कोई बात रह गई हो, कमेंट सेक्शन में छोड़ दीजिएगा, रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आप इन सब चीज़ों से संतुष्ट हैं, मेरे पास चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि जब आप और हम जुड़ेंगे, सही बातें करेंगे, लॉजिकल बातें करेंगे, तभी होम्योपैथी की पब्लिक इमेज इंप्रूव करेंगे। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू.